Hi beautiful angels welcome to divine family Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई रीडिंग जो होने वाली है वीकली रीडिंग और इसमें पहले की तरह हम लोग ऑरिकल टैरो को यूज़ करेंगे और फिर हम लोग सैंड रीडिंग से मैसेजेस को रिसीव करेंगे। और इस वीक का थीम मुझे मिला है ध्यान रखें। तो कुछ ऐसा संभल कर संभल कर करने की ज़रूरत है या संभलने की ज़रूरत है, जो भी इससे रिलेटेड मैसेजेस आएँगे हम लोगों को, वो हम लोग रिसीव करेंगे। तो सबसे पहले मैंने beginning of the week middle of the week और एंड ऑफ़ द वीक के लिए कुछ मेन एनर्जीज यहाँ पे निकाली हैं, ठीक है? तो मैं इन कार्ड्स के बारे में बात करते हुए यहाँ पे सेवन कार्ड्स इस डेक में से निकालने वाली हूँ। रिवर्स में मैं रीड नहीं करती हूँ और अगेन ये जो रीडिंग होती है, ये जर्नल कलेक्टिव रीडिंग होती है सबके लिए, ठीक है ना? हो सकता है आपके लिए पूरी की पूरी ये रेजोनेट करे या कुछ हिस्सा ही इसका रेजोनेट करे, ठीक है? तो यहाँ पर सबसे पहला ही कार्ड आ गया है एस ऑफ़ सोर्ड्स का, ब्यूटीफुल। लेटिंग गो यहाँ पर आपको थोड़ा फ्लेक्सिबल रहना है। यहाँ पर एक तो एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी हो सकता है किसी के लिए, कुछ एक्सरसाइजेज जो हैं, कुछ योगा पोजेज आपके लिए हेल्पफुल होंगे राइट नाउ के लिए। अगर आपको फिजिकली किसी तरह की पेन में से या आ, कुछ ऐसी डिफ़िकल्टीज आपको आ रही हैं तो थोड़ा सा स्ट्रेच ज़रूर कीजिए। बिगनर लेवल से स्टार्ट कर लीजिए, सिर्फ फाइव मिनट दीजिए, ठीक है, इतना काफ़ी है, लेकिन फ्लेक्सिबल। यहाँ पर मेंटली इमोशनली भी फ्लेक्सिबल होने की ज़रूरत है, क्योंकि रिलीज़ करने के लिए अगर हम लोग फ्लेक्सिबल नहीं होंगे तो हम लोगों को और ज़्यादा पेन होगी, दर्द होगा, रेजिस्टेंस क्रिएट होगी। तो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहिए हर तरीके से, ठीक है, ताकि ज़्यादा मुश्किल ना मुश्किलें ना आए। यहाँ पर यहाँ पर ची एनर्जी से जुड़ने की ज़रूरत है, प्राण एनर्जी से आपको जुड़ने की ज़रूरत है, यूनिवर्सल फोर्स एनर्जी से यहाँ पर आपको कनेक्ट होने की ज़रूरत है, ठीक है। तो वहाँ से आपको काफ़ी एनर्जेटिकली भी हेल्प मिलेगी आपको आगे बढ़ने के लिए यहाँ पर, और इंट्यूटिवली भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू कलर्स जो हैं, ठीक है, और साथ में एक्सप्रेस कीजिए अपने आप को जो भी आप कहना चाहते हैं। इमोशनली रिलीज करने की ज़रूरत है। यहाँ पे पीछे पानी भी है काफ़ी, इमोशंस काफ़ी सरफेस पे आ सकते हैं, ठीक है, रिलीज़ होने के लिए। कुछ आप ऐसी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर रहे हो इस तब उस समय ईश्वर से प्रार्थना कीजिए कि उन उनको करते हुए आप काफ़ी रिलीज़ कर पाएँ, हील कर पाएँ। और साथ में फुल मून की एनर्जी है यहाँ पर रिलीज़ होने के लिए। यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा कि आप अर्थ एंजल हो, ठीक है ना, रिलीज़ कीजिए इन थ्री डी वर्ल्ड के जो भी पेनफुल साइकिल्स हैं, बंधन है, जिन्होंने आपको जकड़ा हुआ है, जो आपको ग्रो नहीं करने दे रहे हैं, उनको आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। समझने की ज़रूरत है कि क्या है वो साइकिल, और रिलीज़ करने की ज़रूरत है यहाँ पर।
ठीक है? किसी तरह की ऑब्स्टिकल भी रिमूव हो सकते हैं। यहाँ पर दो पहाड़ हैं और बीच में रास्ता बन रहा है यहाँ पर तो किसी तरह का ऑब्स्टिकल भी रिमूव हो सकता है। आपको कोई रास्ता मिल सकता है यहाँ पर निकलने का एस्केप करने का। और आ, साथ में यहाँ पर वल्नरेबल होने का ठीक है? हम लोग कई बार सेंसिटिविटी दूसरों को दिखाते नहीं हैं क्योंकि वो हमारा फ़ायदा उठाते हैं लेकिन यहाँ पर आप किसी के साथ वल्नरेबल भी हो रहे हो एक्सप्रेस कर रहे हो उस वजह से आप अपने आप को कमज़ोर उसमें कमज़ोर कमज़ोर तो मैं नहीं आ, कहना चाहती यानी कि फोर ऑफ़ पेंटिकल्स हैं यहाँ पर। ठीक है तो रिलीज़ कर देना यहाँ पर। फोर अगेन है यहाँ पर फोर ऑफ़ वांड्स मुझे पता ही नहीं है कि यहाँ पे फ्लिप हुए हैं कार्ड और मेरे सामने आ गए ओके। तो ये आपकी मेन एनर्जी रहेगी तो यहाँ पे सजेस्ट यही किया जा रहा है, आपको रिलीज़ कर दीजिए। इसी के नीचे फोर ऑफ़ पेंटिकल्स का कार्ड एक्चुअल में रिवर्स में आया। हालाँकि मैं री वो नहीं करती हूँ, पर शायद डेफिनेटली शायद आपने काफ़ी देर से कुछ चीज़ों को जकड़ा हुआ है तो उनको रिलीज़ करने का समय आ गया है। तो आपको फोर ऑफ़ वांड्स की एनर्जी भी दी जा रही है। ठीक है ना? थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहिए, जकड़े मत रहिए। <laughs> ठीक है? फोर फोर की एनर्जी है यहाँ पर, एस की एनर्जी है, वाह। उप्स। तो यहाँ पर है three of pentacles, middle of the week. Next मुझे ये लेने के लिए बोला जा रहा है, यहाँ पर है सिक्स ऑफ़ वांड्स की एनर्जी, वाह। और नेक्स्ट ये <laughs> कितने सिंक में है देखिए आज कार्ड, फोर फोर है यहाँ पे, थ्री है, सिक्स सिक्स आया है। ठीक है, अब देख लेते हैं एक और कार्ड यहाँ पर। यहाँ पर है एट ऑफ पेंटिकल्स। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर रीडिंग। तो यहाँ पर बिगिनिंग ऑफ द वीक मैंने आपको बता दिया कि किस तरह की एनर्जी है, थोड़ी गाइडेंस भी आपको यहाँ पर दे दी है मैंने। तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं फर्स्ट डे के लिए। यहाँ पर कुछ ऐसा कम्युनिकेशन जिससे आप चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो, कुछ प्रॉब्लम, कुछ चैलेंजेस, उनको यहाँ पर सॉल्व किया जा सकता है, तो कोई सोल्यूशन आपको यहाँ पर मिलने के चांसेस हैं। ठीक है, जो चीज़ें नहीं चाहिए, अगेन रिलीज़ वाली एनर्जी, जो चीज़ें नहीं चाहिए उनको कट करने के लिए भी स्वॉर्ड दी जाती है आपको कि क्लियर कर दीजिए, कर दीजिए, एयर को क्लियर कर दीजिए, चाहे वो खुद की खुद ओवर थिंकिंग कर रहे हो आप, नेगेटिव थिंकिंग कर रहे हो, उसको भी क्लियर कर दीजिए इस स्वॉर्ड से, इस ईश्वर के दिए हुए अपॉर्चुनिटी से, या फिर अगर कोई और मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ इस तरह के हालात चल रहे हैं किसी की भी साथ, ठीक है, उसको भी क्लियर किया जाए इस स्वॉर्ड की एनर्जी के साथ। क्लियर कम्युनिकेशन, क्लियर क्लियर, साफ साफ सब कुछ, ठीक है। और और पुराना कोई इसी वजह से जो पुरानी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको बातों को, मेमोरीज़ को let go करने की ज़रूरत है, तो उसीलिए यहाँ पर ये कार्ड भी निकला है, ठीक है। तो ये ऐसा रहेगी एनर्जीज। तो नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर सेकंड डे की एनर्जी है यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल से। फोर ऑफ पेंटिकल से कहीं ना कहीं आप स्टेबिलिटी चाहते हो अपनी लाइफ में। डेफिनेटली यहाँ पर मेंटल इमोशनल हो सकती है, घर को लेकर हो सकती है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो सकती है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से भी लेकर यहाँ पे हो सकता है कि ये सब सोर्ड आपको दी जा रही है, किसी तरह का नया आइडिया दिया जा रहा है ताकि आप इसको क्रिएट कर सको। अदरवाइज भी हम लोग जब ज़्यादा फोकस करते हैं किसी चीज़ के ऊपर तो वो रेजिस्टेंस क्रिएट होती है। तो कुछ चीज़ों को जाने दीजिए, जिनको आप रखना चाहते हो उनके ऊपर फोकस लीजिए, लेकिन फोकस डेस्परेशन वाला नहीं होना चाहिए। फोकस होना चाहिए कि मुझे मेहनत करनी है, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, नए आइडियाज़ अपनाने हैं और इस स्टेबिलिटी को क्रिएट करना है। या फिर अगर ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग हो रही है फाइनेंसिस को लेकर, वो मुझे रिलीज़ करनी है, यहाँ पर वो कट करनी है और ईश्वर के साथ, ईश्वर से सहायता मांगकर, ईश्वर से मदद मांगकर न्यू आइडियाज़ या न्यू बिगिनिंग को मैनिफेस्ट करना है यहाँ पर, ठीक है ना। तो इस एनर्जी को एक्चुअल में मैनिफेस्ट के लिए पॉजिटिवली यूज़ कीजिए इस एनर्जी को, ना कि कुछ ऐसी चीज़ों को जिनको पकड़ कर बैठे रहना ठीक नहीं है, वो आ, वो ठीक नहीं होगा। तो अगेन let go. अब देख लेते हैं middle of the week. Middle of the week कुछ डिसीजन लेने पड़ सकते हैं आपको, तो यहाँ पर आप डिसीजन लेने पड़ सकते हैं या कुछ सोच विचार कर रहे हो आप, टाल रहे हो, प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हो चीज़ों को, तो यहाँ पे स्पिरिट गाइड्स आपको कहीं ना कहीं आपको किसी तरह के साइन दे सकते हैं, आपको किसी तरह के मैसेजेस आपको रिसीव हो सकते हैं। और यहाँ पर ये मैसेज भी दिया जा रहा है कि अगर आप इनर स्ट्रेंथ यूज़ नहीं करोगे, अपने लिए एक्शन नहीं लोगे, तो आप जो ट्रांसफॉर्मेशन की वेट कर रहे हो वो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं देख पाओगे यहाँ पर, ठीक है। तो वो आपकी लाइफ के किसी भी हिस्से से रिलेटेड ये चेंजेस हो सकती हैं जो आपको चेंज लाने की ज़रूरत है। Again be honest with yourself. तो अपने लिए अगर आप ऑनेस्ट रहोगे तभी तो जान पाओगे ना कि एक्चुअल में आपको यहाँ पर क्या करने के लिए बोला जा रहा है, कौन सा डिसीजन लेने के लिए बोला जा रहा है, क्या रिलीज़ करने के लिए बोला जा रहा है, किसके ऊपर काम करने के लिए बोला जा रहा है। तो ऑनेस्ट रहिए अपने लिए, ऑनेस्टी को चूज़ कीजिए। और यहाँ पर अगेन ट्रस्ट भी कीजिए अपने ऊपर। सेम समय पर आपको अपने ऊपर ट्रस्ट भी करना है कि आप कर सकते हो जो भी आप करना चाह रहे हो, अपनी ट्रांसफॉर्मेशन का जो भी एक्शन लेना चाह रहे हो। कहीं ना कहीं यहाँ पे किसी की क्रिएटिविटी भी बूस्ट होती हुई नज़र आ रही है इसे येलो कलर से सोलर प्लेक्सिस की एनर्जी। यहाँ पर थोड़ा सा कोई अपनी फुल स्ट्रेंथ को क्लेम नहीं क्लेम नहीं कर रहा या फिर समझ नहीं रहा। उसको लगता है कि आज से पाँच साल पहले ठीक है, जितना वो कोई कमज़ोर था जिस जगह पे था शायद हील नहीं था, इस वो ही उसी जगह पे है नहीं। यहाँ पर आप भूल रहे हो कि आपने कितना काम किया है अपने ऊपर, कितनी स्ट्रेंथ को गेन की है और आपने सोलर प्लेक्सिस चक्रा को भी हील किया है। उस इनर स्ट्रेंथ को पहले साइक साइकिकली ना इस इस स्ट्रेंथ को पहले साइकिकली बोलेंगे साइकोलॉजिकली आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है? आप फिर फील भी कर पाओगे, ठीक है? जैसे हम लोगों को कोई बड़ा डिसीज़न लेना होता है, अगर हम लोग पहले अपने माइंड को ये आंसर देते हैं कि मैं, मुझे पता है कि मेरे से हो जाएगा, ठीक है? फिर उसके बाद आराम से आप कॉन्फिडेंस से उस डिसीज़न को ले लेते हो। तो सेम चीज़ यहाँ पे ये करने की ज़रूरत है। अगर आप ये मैसेज दे रहे हो कि मुझसे नहीं होगा, फिर डिफ़िकल्टी आएगी। मिडल ऑफ द वीक यहाँ पर फोर ओ वन से डिवाइन के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन नज़र आ रहा है मुझे, यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी नज़र आ रही है। आ, कुछ किसी तरह की खुशखबरी भी आपकी आ, आपकी तरफ आ सकती है। यहाँ पर नया घर भी आप मैनिफेस्ट कर पा रहे हो, विजुअलाइज कर पा रहे हो, कुछ ना कुछ नए घर से रिलेटेड है और स्टेबिलिटी से रिलेटेड है, मैनिफेस्टेशन से रिलेटेड है। कुछ नए सोलमेट से आपसे कनेक्ट हो रहे हैं यहाँ पर। किसी तरह की यहाँ पे सक्सेस और क्योंकि यहाँ पे सिक्स ऑफ वांड भी है, किसी तरह की सक्सेस और रिकग्निशन एप्रिसिएशन भी आपको मिल रही है, चाहे ये आपके पार्टनर दे रहे हैं, आपके फैमिली मेम्बर्स दे रहे हैं यहाँ पर, पर डेफिनेटली ये आपको यहाँ पर मिल रही है फोर ऑफ वांड से। अगेन यहाँ पे मुझे वर्ड सुना क्लियर, तो यहाँ पे काफ़ी कुछ क्लियर कर रहे हो आप, जो एक नई स्टेबिलिटी को क्रिएट करने के लिए ज़रूरी है। तो पास्ट की काफ़ी चीज़ों को क्लियर कर देना ताकि आप एक नए कनेक्शन या नए रूप से किसी कनेक्शन को देख सकें, मैनिफेस्ट कर सकें या नया चैप्टर स्टार्ट कर सकें। तो क्लीन क्लीन स्लेट के साथ स्टार्ट करना। ये भी हो सकता है कि आप घर पे बहुत ज़्यादा क्लीनिंग कर रहे हो, ऑर्गेनाइज कर रहे हो, उस वजह से आपकी एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होती जा रही है, हैप्पी होती जा रही है, आप बहुत ज़्यादा ब्लिस फील कर रहे हो, डिवाइन के साथ समय बिता रहे हो, प्रेयर्स कर रहे हो और आसपास भी सारा कुछ क्लीन कर रहे हो, ठीक है। उससे आप बहुत ज़्यादा अच्छा फील कर रहे हो यहाँ पर और खुद ही अपने आप की एनर्जी के साथ सेलिब्रेट कर रहे हो, बैलेंस में आ रहे हो। और क्या देख लेते, और देख लेते हैं middle of the week three of pentacle से।
किसी प्रोफेशनल की आप हेल्प ले सकते हो, कुछ कर रहे हो, किसी को सर्विसेज आप दे रहे हो या कुछ किसी सर्विसेज आप रिसीव कर रहे हो यहाँ पर। तो और ये यहाँ पर आपके गाइड्स भी हो सकते हैं कि कनेक्ट कर रहे हो आप काफ़ी सारी चीज़ों को, यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों को आप समझ रहे हो, ठीक है। वीडियोस हो सकती हैं, कुछ वॉच कर रहे हो जिससे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है, ट्यूटोरियल्स देख रहे हो, डी आई वाइज देख रहे हो, I don't know, तो कुछ चीज़ें ऐसे सीख रहे हो, समझ रहे हो, पूछ रहे हो, किसी को हेल्प ले रहे हो, कोई आपसे हेल्प ले रहा है, तो इस तरह की टीम वर्क यहाँ पे रहने वाला है। किसी ग्रुप में हो सकता है कि आप फैमिली ग्रुप में या किसी तरह के ग्रुप से कनेक्टेड हो, वहाँ पे भी एक दूसरे के आ, किसी टीचर से जुड़ रहे हो, लर्निंग टीचिंग है यहाँ पर, आ, या किसी भी तरह की आ, ये प्रोफेशनल की हेल्प हो सकती है, कनेक्ट कर सकते हो आप। राइज अबव प्रॉब्लम्स, आप काफ़ी लाइट फील करोगे। हो सकता है कि जो आपको डिसीजन लेना था या एक्शन लेना था वो आप रेडी हो लेने के लिए और आप शायद ले रहे हो यहाँ पर, इस वजह से आप काफ़ी लाइट फील करने वाले हो। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें आपने सरेंडर भी कर दी हैं, वो भी मुझे लग रही है। और कुछ इस तरह की एक लाइट हैप्पी एनर्जी में रह सकते हो, जैसे आज मैं ऊपर <laughs> आसमां नीचे, तो इस तरह की एक लाइट सी एनर्जी। यहाँ पे आप एंजल्स के साथ कनेक्शन भी बहुत अच्छा फील करोगे कि एंजल के साथ आपका आप कनेक्ट कर पा रहे हो, वो आपको हेल्प कर रहे हैं, आप हाई वाइब्रेशन फील कर पा रहे हो, बहुत लाइट पॉजिटिव पीस की एनर्जी को फील कर पा रहे हो यहाँ पर। और बहुत ज़्यादा इंट्यूशन का भी, भी फ्लो रहेगा, आपको काफ़ी सारी मैसेजेस यहाँ पे रिसीव हो सकते हैं, काफ़ी लाइट स्ट्रेस फ्री एनर्जी है। यहाँ पे थोड़ा सा लग रहा है मुझे कि ये रिलीज़ करने में डिफ़िकल्टी आ रही है, डिसीजन लेने में थोड़ा सा सोच रहे हो, लेकिन यहाँ पर at the end of the week कोई यहाँ पर मुझे डिफ़िकल्टी आपको नहीं लग रही है, आप इंजॉय कर रहे हो और इंजॉय कर रहे हो शायद नेचर में, आप अपने आप के साथ कनेक्ट कर रहे हो यहाँ पर, और सेल्फ लव सेल्फ केयर अपने आप को पैम्पर कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो। हो सकता है फैमिली के साथ आप कहीं जाएं, इंजॉय करें, और हो सकता है कि किसी स्टक साइकिल में से अगर ऐसी एनर्जी के साथ आप जूझ रहे थे तो उससे अपने आप को एंड ऑफ द वीक आप फ्री कर पाएँ, ठीक है। और यहाँ पर है ही है सिक्स ऑफ वॉन्ड की एनर्जी। यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है किसी आइडिया पे आप वर्क कर सकते हो जिसमें आपको सक्सेस मिले। तो कोई एक ये भी हो सकता है कि इस एस ऑफ सोर्ड से आपको कोई नया आइडिया मिले जो आपको आगे बढ़ाने में और जिसके साथ आप काम करें और आपको यहाँ पर सक्सेस मिल रही है, ग्रोथ मिल रही है। किसी ना किसी एरिया में आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुझे लग रही है सेल्फ लव किसी को करना आ गया है, वो अपने आप को बहुत अच्छे से ड्रेसअप कर रहा है, अपने अपने आप को पैम्पर कर रहा है, अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर रहा है, सज धज कर अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर।
ठीक है? तो एक दो दिन पहले भी ये मैंने एनर्जी ऐसी रीड की है। उस वजह से उसका जो और है और भी ज़्यादा ब्राइट होता जा रहा है, उसके मतलब लोगों की नज़र उसके ऊपर जा रही है कि ये ये वो ही पर्सन है, सेम पर्सन है। तो कुछ इस तरह की एनर्जी मुझे दिख रही है आपकी और इस वजह से काफ़ी नज़रें आपके ऊपर रहेंगी। किसी की यहाँ पर मैरिज भी तय हो सकती है, फिक्स हो सकती है यहाँ पे मैरिज, या मैरिज की कोई शॉपिंग कर रहा है, कुछ इस तरह के भी मुझे मैसेज मिल रहा है यहाँ पर। ठीक है, देख लेते हैं सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारी चीज़ें आपके बैलेंस में आती नज़र आएंगी, आप बहुत ज़्यादा खुश नज़र आओगे कि जो भी इनजस्टिस हुई या शायद फाइनेंसिस को लेकर, वो धीरे धीरे आपकी वहाँ पर इम्प्रूवमेंट आपको नज़र आ रही है और इस वजह से कहीं ना कहीं आपका कुछ करने को, डोनेट करने का भी दिल करेगा। जब भी आप देखोगे कि फाइनेंसेस इम्प्रूव हो रहे हैं या हो देखते हो आप, तो हमेशा ही कुछ ना कुछ डोनेट कीजिए। यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको बैलेंस ज़रूर लेके आना है, आपके पास आया है ज़रूर किसी ना किसी के साथ ये अबंडेंस को किसी ना किसी रूप में शेयर ज़रूर कीजिए और वही आप ये करने वाले हो। सिक्स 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 आपको नज़र आ सकता है, फोर फोर नज़र आ सकता है। मेनली यहाँ पर काफ़ी सारा बैलेंस आ रहा है, ब्लिस की एनर्जी है, हेल्प मिल रही है, काफ़ी सारी किसी तरह की स्टक एनर्जी रिलीज़ कर रहे हो आप, आइडियाज़ मिल रहे हैं, इंट्यूटिव इंट्यूशन आपकी बढ़ रही है। फोर फोर सिक्स सिक्स की एनर्जी है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर है एट ऑफ पेंटिकल्स। आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हो, बहुत सारी मेहनत कर सकते हो, ये कुछ नया आपके हाथ लग सकता है या बहुत ज़्यादा बिजी मुझे लग रहे हो, चाहे ये घर के काम हो सकते हैं आपके वीकेंड पे या फिर आप आपके करियर से रिलेटेड एकदम से आपके पास बहुत सारा काम आ सकता है, उस वजह से आप बहुत ज़्यादा बिजी हो। यहाँ पे क्राफ्ट से रिलेटेड, घर को सजाने से रिलेटेड, कुछ हाथों से आप कुछ क्रिएट कर रहे हो, चाहे वो कुकिंग कर रहे हो, आप मेहनत कर रहे हो, गेस्ट आने वाले हैं, या फिर कुछ स्पेशल कुकिंग कुक करने वाले हो, या फिर कुछ भी ऐसा घर को सजाने वो करने के लिए कोई क्रिएटिव प्रोजेक्ट पे यहाँ पर काम करते नज़र आओगे। बट डेफिनेटली यहाँ पर आप बिजी ज़रूर रहने वाले हो इस लास्ट डे पर, क्योंकि आपको बैलेंस आ रहा है, पेंटिकल्स आ रहे हैं, ग्रो कर रहे हो आप। ग्रोथ डेफिनेटली इस वीक में आपको हर तरीके से, emotionally, mentally, financially, spiritually, self love के मामले में, अपनी सेल्फ ग्रो, ये सब कुछ कुछ ना कुछ आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। ठीक है, अब हम लोग सैंड रीडिंग दे, से देख लेते हैं बाकी के मैसेजेस। तो देख लेते हैं अब सैंड रीडिंग से कौन से और मैसेजेस हैं इस इस वीक के लिए और साथ में क्या करना है हम लोगों को, किस लिए संभलने के लिए बोला जा रहा है आज वाली रीडिंग के लिए। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो येलो और रेड कलर है ना, तो ये स्पेसिफिकली फायर फायर एनर्जी को दिखा रहा है। ठीक है, फायर में जो है दोनों ही कलर होते हैं, राइट। <laughs> तो नाइट ऑफ़ वॉन्ड की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा पैशनेट आप फील करोगे, एनर्जेटिक बूस्ट ऑफ़ एनर्जी है यहाँ पर, वाइटलिटी है यहाँ पर, हेल्दी फील करोगे, भाग भाग के काम करने, एक्शन ओरिएंटेड रहोगे, चाहे वो घर के काम हो या करियर से रिलेटेड काम हो, किसी भी तरह के काम हो, आप थको हारोगे नहीं, बैठोगे नहीं, ठीक है, अपने कामों में लगोगे, लगे रहोगे और काफ़ी पुराने काम भी हो सकते हैं आपके जिनको आप क्लियर कर लो इस हफ्ते में, पेपर वर्क हो चाहे और भी बहुत सारे काम होते हैं, ठीक है, उनको आप निपटाने की कोशिश करोगे यहाँ पर और क्लीनिंग, क्लियरिंग इस तरह की भी उसमें आप एनर्जी में रहने वाले हो, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पर और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। आप बहुत सुंदर लग रहे हो, यहाँ पर किसी की स्किन बहुत ग्लो कर रही है या करने वाली है इस हफ्ते में। बहुत सुंदर लग रहे हो, बहुत सुंदर भी लगने वाले हो। तो अब होली का त्यौहार भी आ रहा है, तो हैप्पी होली सबको। तो काफ़ी सारे कलर्स यहाँ पे मुझे देख के पिंक कलर, रेड, येलो, तो हैप्पी होली, इंजॉय कीजिए अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। तो हैप्पी वाली एनर्जी, रंगों वाली एनर्जी, रंगों के साथ खेलना, इंजॉय करना। तो कहीं ना कहीं आप बहुत अच्छा फील करोगे होली वाले दिन भी, क्योंकि जो पूरा साल की जो रूटीन होती है उससे हम लोग बाहर निकलते हैं, ठीक है, और उन जो सैड वाली एनर्जी या किसी भी तरह की ऐसी एनर्जी में रहते हैं हम लोग, तो वो बेसिकली रंगों की एनर्जी नहीं होती है। तो लाइफ के जो असली रंग है ना, वो खेल, इंजॉय करना, इंटरेक्ट करना, हंसना, खाना पीना, सेलिब्रेशंस, तो उन रंगों के साथ आपको बहुत अच्छा फील होगा, आप इंजॉय कर पाओगे। कोई यहाँ पर बहुत सारे पकवान भी कुक कर रहा है, ठीक है, तो किसी तरह की सेलिब्रेशन आप कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो, कुकिंग कर रहे हो, और साथ में आपके लिए यहाँ पर गैदरिंग भी है, तो आप मेहमान आ रहे हैं या आप जा रहे हो, ठीक है, गेस्ट आपके पास आए हुए हैं या आप जा रहे हो मिलने के लिए, फैमिली गेट टुगेदर हो सकती है यहाँ पर। यहाँ पर आप फोकस बने हुए हो, पता नहीं यहाँ पर आपके बारे में बात हो रही है, आप फोकस में हो, स्पॉटलाइट में हो। यहाँ पर शायद आपकी, आप बहुत सुंदर लग रहे हो, आपने इस तरह की ड्रेस डाली हुई है या आप इस तरह की वाइब्स दे रहे हो कि लोग जो हैं इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं।
तो कुछ इस तरह की एनर्जी है यहाँ पर। डेफिनेटली जैसे वो फोर ऑफ़ वांड्स की एनर्जी <laughs> यहाँ पे ब्रह्मांड से रिलेटेड कोई आप वीडियो वॉच कर रहे हो, ठीक है, यूनिवर्स से रिलेटेड I mean तो यूनिवर्स से रिलेटेड कुछ भी हो सकता है। ये किसी तरह से यूनिवर्स के साथ काम करें, कैसे एनर्जीज वर्क करती हैं, कैसे मैनिफेस्ट किया जा सकता है, कुछ है या ऐसा कोई आप वीडियो वॉच कर रहे हो, स्पिरिचुअल इंफॉर्मेशन है जिसमें जिसमें स्पेसिफिकली यूनिवर्स के साथ, यूनिवर्स के बारे में किसी भी तरह की कोई इंफॉर्मेशन दी जा रही है आपको, ठीक है। यहाँ पर कईयों के लिए कुछ जो प्लैनेट्स पहले उनके ऊपर किसी तरह की दशा चल रही थी या कुछ भी ऐसा हो रहा था जो उनकी फेवर में नहीं थे, काफ़ी सारे प्लैनेट्स जो हैं अलाइन में आ रहे हैं आपकी फेवर के लिए, आपके सक्सेस के लिए, आपकी प्रोग्रेस के लिए, ठीक है। तो जैसे ही आपने सरेंडर किया है या आपने ऊपर बहुत सारा काम कर लिया है, तो जैसे यूनिवर्स जो है ना वो सारी चीज़ों को अलाइन कर रहा है ताकि आपको ग्रो करवाया जा सके, आपको सक्सेस दी जा सके, आप जो डिज़र्व करते हैं वहाँ तक आपको पहुँचाया जा सके। वाह, ब्यूटीफुल। यहाँ पे मैसेज मिल रहा है क्योंकि आप डिज़र्व करते हो, डेफिनेटली आप डिज़र्व करते हो। ये बड़ा स्पेसिफिक सा मैसेज है, आपको पता लगेगा कोई आपको देखकर मुस्कुरा रहा है लेकिन आपसे बात नहीं करना चाहता है। I don't know, maybe कोई एक्सप्रेस नहीं करना चाहता अपनी फीलिंग्स को, चाहता या चाहती, कोई भी हो सकता है यहाँ पे ये पर्सन, ठीक है। तो कुछ ऐसा मैसेज है यहाँ पर। तो देख लेते हैं और आ, क्या मैसेजेस हैं आप लोगों के लिए, क्या आपको किस बात के लिए संभल कर रहना है इस हफ्ते में। एक तो आ, कोई झूठ बोल सकता है, आपको किसी न किसी रूप में फंसा सकता है झूठ बोलकर, ठीक है, तो ये संभल कर रहना है आपको। कोई आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, उसके लिए भी आपको संभल कर रहना है, ठीक है ना।
यानी कि आपको इमोशनल फूल नहीं बनना है। ये कुछ इस तरह के मुझे लोग लग रहे हैं जो आपके ऑलरेडी आपको पता है, ठीक है ना? आप कहीं ना कहीं हो सकता है आपके क्लोज फैमिली मेंबर्स हों, इस वजह से आप बातों में आ जाते हो या you know kind हो आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा काइंड हो, इस वजह से बातों में फंस जाते हो। हालाँकि आपको बहुत अच्छे से पता है कि ये लोग किस तरह से फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है? तो कुछ ऐसा है यहाँ पर जिससे आपको संभल कर, बचकर ध्यान रखना है आपको इस हफ्ते में। या वैसे तो हमेशा के लिए ही है, लेकिन पर्टिकुलरली हो सकता है कि इस हफ्ते में कुछ ऐसा हो। बहुत सारी चेंजेस से गुजर सकते हो आप इस हफ्ते में, छोटी-छोटी चेंजेस, इसलिए आपको समय निकालने की ज़रूरत है सेल्फ लव के लिए। अगर ऐसे हो कि कॉन्टीन्यूसली कोई ना कोई चेंज आ रही है और आप बिजी भी हो बीच में ही, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड, आपके काम से रिलेटेड चेंजेस चल रही हैं, आपकी सेल्फ ग्रोथ से रिलेटेड, कुछ भी रिलेशनशिप से रिलेटेड, तो आप अगर बहुत सारे अपने कामों में बिजी रहोगे तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगी आपको। जैसे मैंने आपको बोला पहला ही कार्ड था फ्लेक्सिबिलिटी का, ठीक है। यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड से आपको जो बताना है किसी को खुल के आप बता सकते हो ना, <laughs> सॉरी सबको नहीं, ठीक है, जिसको भी बताना है, ऐसा नहीं है, ठीक है। आम, कोई अगर, अगर आपको लगे कि सामने वाला जेन्युइन पर्सन है, ठीक है, तो उसी को आप बात कर सकते हो, खुल के बता सकते हो, अपने दिल की बात को रख सकते हो। अगर काफ़ी चीज़ें आपने होल्ड की हुई हैं तो यहाँ पर आपको रिलीज़ करने में हेल्पफुल होगा जब आप किसी को खुल के बताओगे यहाँ पर। और आपको ये रिलीज़ करके या बात करके बहुत अच्छा फील होगा, आप रिलैक्स कर पाओगे। शायद आप कहीं घूटे घूटे फील कर रहे हो, बहुत सारी चीज़ों को अपने दिल में रख रहे हो, और वो जब बात करोगे, आप क्लियर कम्युनिकेशन करोगे, तो जैसे कहते हैं ना कि बताने से दुख घट जाता है, ठीक है, तो उस तरह की मुझे यहाँ पे एनर्जी लग रही है। तो आप किसी के साथ अपनी दिल की बातें कर सकते हो यहाँ पर। अपनी सोलर प्लेक्सस चक्रा पे काम करने की ज़रूरत है। जो एक मिडल वाला कार्ड आया था be honest with yourself, तो यहाँ पे वैसी एनर्जी है, ठीक है। संभल कर जो भी आप काम करना चाहोगे, कोई इनिशिएटिव लेने जा रहे हो या कोई डिसीजन लेने जा रहे हो, उसके लिए आपको सोलर प्लेक्सस चक्रा की एनर्जी लगेगी, यानी कि इनर स्ट्रेंथ, फियरलेस एनर्जी यहाँ पर। तो आपको एक्चुअल में इस एनर्जी से जुड़ना है, तभी आप वो एक्शन ले पाओगे। तो सबसे पहले अपनी सोलर प्लेक्सस चक्रा के ऊपर या तो काम कीजिए, हील कीजिए, रेकी हीलिंग ले सकते हो, आप अपने आप को दे सकते हो अगर आप अट्यून्ड हो तो इस एनर्जी के साथ। तो जैसे भी कीजिए, इस एनर्जी के साथ आपको सोलर प्लेक्सस चक्रा की एनर्जी को क्लियर करना है, इस चक्रा को बैलेंस करना है, जिससे आप इनर स्ट्रेंथ के साथ जुड़ पाए। या कोई आप सोलर प्लेक्सस चक्रा से रिलेटेड कोई गाइडेड मेडिटेशन भी ढूंढ सकते हो और कर सकते हो। आप फोकस कर पाओगे। तो इस वीक में आप फोकस कर पाओगे जिन कामों को आप ख़त्म करना चाहते हैं या जहाँ पर भी आप इस फोकस को यूज़ करना चाहते हो। डिवाइनली गाइडेड रहने वाले हो आप। तो डिवाइन कॉन्टिन्यूसली कहीं ना कहीं से आपको गाइडेंस भेज सकते हैं, मैसेजेस भेज सकते हैं, साइन नंबर्स के थ्रू आपको वो कर सकते हैं, मोटिवेट रख सकते हैं यहाँ पर कि आप कनेक्टेड हो यूनिवर्स के साथ। तो ये भी सब आपको रिपीटेड नंबर्स, फैदर्स, ठीक है, ये देखने को मिल सकते हैं या कहीं ना कहीं से भी आपको मैसेजेस रिसीव हो जाएंगे। डिफरेंट वीडियोस हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है जहाँ से आ रहे हैं आपको मैसेजेस आ रहे हैं, गाइडेंस मिल रही है आपको। आप ना बिल्कुल शांत फील करोगे, आपका दिल नहीं करेगा बहुत ज़्यादा बात करने को, बहुत ज़्यादा you know participate करने को, जो भी स्पेशली यहाँ पर जो लोग जो हैं ऊपर ऊपर से बातें करते हैं, फेक फेक मैं कह सकती हूँ, जेन्युइन नहीं है, उनकी बातों में बिल्कुल भी आपको इंटरेस्ट नहीं रहेगा, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा एक सोल कनेक्शन जहाँ पर आपको मिलता है, मीनिंगफुल जहाँ पर इंटरेक्शन होती है, मीनिंगफुल बातें होती हैं, स्पिरिचुअल बातें होती हैं, वो इंटरेक्शन आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। सोल टू सोल कनेक्शन जो आप फील कर पाते हो, वहीं पे आपको इंटरेक्ट करना, बातें करना, अपनी बात रखनी या सुननी आपको बहुत अच्छा लगता है और वहीं आपका, आप दिल से कनेक्ट कर पाते हो, हार्ट टू हार्ट कनेक्ट कर पाते हो। लेकिन जो लोग सिर्फ बातें करने के लिए बातें करते हैं, उस कोई ज़्यादा वो मीनिंगफुल नहीं है बातें, ठीक है, उनमें आपका आपका इंटरेस्ट नहीं रहा। अब आप देखोगे कि आप कनेक्टेड फील नहीं करते हो। आपका दिल करेगा कि आप भाग जाओ <laughs> कि ना कोई बात कर रहा है, बात किए जा रहा है, किए जा रहा है और वो आधी बातें झूठ हैं या फेक हैं या सिर्फ बातें हैं, ठीक है। आपका दिल करेगा कि आप और ना बैठें वहाँ पर और ना कंट्रीब्यूट करें और भाग जाएं। <laughs> यहाँ पर किसी न किसी तरह से आपको अप्रिशिएशन भी मिल रही है और कुछ लोग यहाँ पर खुद को अप्रिशिएट कर रहे हैं, खुद की जर्नी को देख पा रहे हैं, खुद की एफर्ट्स को देख पा रहे हैं, खुद की कितना उन्होंने मेहनत की है अपनी शेडो सेल्फ के ऊपर, स्पिरिचुअली कितनी मेहनत की है या अपने करियर प्लेस पे कितनी मेहनत की है। तो यहाँ पर कोई कुछ हैं व्यूअर्स होंगे जो अपने आप को अप्रिशिएट करना सीख गए हैं, ठीक है। तो जब ये करने लग जाते हो आप देखोगे कि फिर कुछ दिनों में, कुछ समय में आप बाकी लोगों को भी अट्रैक्ट करोगे जो आपके काम को अप्रिशिएट करेंगे, ठीक है, आपके गुणों को अप्रिशिएट किया जाएगा। आने वाले दिनों में आप बहुत तेज़ी से काम करोगे, तेज़ी से निपटाओगे आप काम। अगर आप स्लो पेस पे चल रहे थे तो तेज़ी से ही आप काम कर पाओगे, क्योंकि मैंने पहले बोला जो फोकस भी हो तो शायद इस वजह से भी आप तेज़ी से कामों को निपटा पाओगे। इवन कोई आप देखोगे कि कोई बातें कर रहा है और आप ध्यान भी नहीं दे पा रहे हो उन बातों पर, ठीक है, क्योंकि आपके ना आपके दिमाग में उस समय आपको क्या करना है नेक्स्ट स्टेप, आपके अभी कौन से काम पड़े हुए हैं, कौन से आपने फिनिश करने हैं काम, इन सब बातों में ध्यान है और आप बिल्कुल भी किसी की बातों पर फोकस नहीं कर पा रहे हो, सुन नहीं पा रहे हो, ठीक है। आप और ज़्यादा प्योरिटी प्योरिटी की तरफ जुड़ते चले जा रहे हो, क्लिनजिंग होती चली जा रही है आपकी माइंड बॉडी सोल की, आप ये महसूस करोगे। यहाँ पर किसी के लिए मैसेज है कि अगर आप मेडिटेशन में नहीं जा पाते हो तो सिर्फ सिंपली कैंडल को जलाकर उसको देखे जाएं, उसके पास बैठ जाएं और आसपास बिल्कुल आपकी शांति हो, बस आपकी हो गई मेडिटेशन। <laughs> तो बिल्कुल शांति में एक कैंडल जलाइए, उसकी फ्लेम को देखते रहिए, पाँच मिनट बैठिए उसके पास, या आंखें बंद कर लीजिए अगर दिल कर रहा है आपका, आप काम हो जाएगा आपका माइंड बॉडी। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा मेडिटेशन के लिए होना ही चाहिए। और या फिर बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेडिटेशन कैसे करते हैं, बस सिंपल, बस पीस में बैठ जाना, जब जहाँ पर आप सोचे ना कि मुझे कौन से काम पड़े हुए हैं या मुझे क्या करने हैं, ठीक है। और दिन भर में भी अगर आपका दिन बहुत बिजी है तो जब आपने कुछ घंटे काम कर लिया, आपको लग रहा है कि आप थोड़ा थक रहे हो, तो कैंडल जलाइए और उसके पास बैठ जाइए। आप देखोगे कि आपकी मेडिटेशन की मेडिटेशन हो जाएगी, काम डाउन काम डाउन हो जाओगे आप, और थोड़ी सी हीलिंग भी हो जाएगी अपने आप ही आपकी। और फिर उसके बाद उठ के अगर आपका और टाइम बैठने को दिल कर रहा है, ऐसा नहीं कि मैंने बोला पाँच मिनट, अगर आपका और बैठने को दिल कर रहा है तो और बैठ जाइए, ठीक है।
यहाँ पर अगर आप चाय पीते हो ना शाम को ठीक है, और आपको ये भी लगता है कि चाय पीने से आपकी थकावट भी उतर जाएगी, थोड़ा सा आप रिलैक्स हो जाओगे, तब तब को फ़ोन को छोड़ कर ना तब भी आप कैंडल लगा सकते हो। कैंडल लगाइए और आराम से चाय का कप लेके बैठिए और शायद अभी राइट now भी आप चाय पी रहे हो तो कप लेके बैठिए और आराम से एक एक सिप लेते हुए चाय को पीजिए, कैंडल्स को देखिए और कैंडल को देखिए और साथ में आसपास भी अगर शांति हो तो बहुत अच्छी बात है, जिससे आप बहुत रिजुविनेटेड, बहुत रिलैक्स्ड फील करोगे। रेस्ट ऑफ द डेज के लिए ना आपकी बहुत ज़्यादा आप थकोगे नहीं रेस्ट ऑफ द डे के लिए। हम एक तरफ रिलैक्स रिलैक्स हो रहे होते हैं चाय पीने के लिए, एक तरफ हम लोगों ने फ़ोन पकड़ा होता है, तो वो अच्छे से वो समय भी हमारा हम लोग इंजॉय नहीं कर पाते, ये कह लो, या रिलैक्स नहीं कर पाते हैं। तो किसी के लिए सुजेशन हो सकता है, यहाँ पर गाइडेंस हो सकती है। यूनिवर्स की तरफ से आपको बहुत सारे मैसेज मिलने वाले हैं। I don't know आपकी साइकिक एबिलिटीज़ बढ़ रही हैं तो आपको अपने आप ही मिल रहे हैं ये मैसेज, या कहीं से किसी के थ्रू आ रहे हैं, किसी को कोई फ्रेंड भी बता रही है, कुछ ऐसा है यहाँ पर। आपकी फ्रेंड टैरो रीडर हो सकती है या उसके सपने में आप आए हो, कुछ है यहाँ पर ऐसा message. Okay, let's see. Work place पर आप बेहतर बेटर वे में आ, काम करने वाले हो, परफॉर्म करने वाले हो इस हफ्ते में। I don't know ये बेटर किस तरह से बेटर आप बनाने वाले हो, पर डेफिनेटली यहाँ पर ये मैसेज है। अगर पास्ट में आप एनर्जेटिकली थोड़ा स्ट्रगल कर रहे थे कामों को करने के लिए, या वर्क प्लेस पर या घर पे जैसे भी, वो थोड़ी सी आपकी स्ट्रगल ख़त्म होती ही नज़र आ रही है। एनर्जेटिकली आप थोड़ा बेटर फील करोगे। जैसे मैंने बिगनिंग में बोला था कि हेल्थ बेटर हो रही है, वाइटलिटी आ रही है, ठीक है, एनर्जेटिक आप फील करोगे, तो वो ही रीज़न हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। और आप कुछ चीज़ों के लिए प्रोफेशनल हेल्प भी लेने वाले हो, तो ये प्रोफेशनल हेल्प चाहे आप रीडिंग ले रहे हो, रीडिंग करवा रहे हो, या फिर किसी भी तरह की टीचर से, गुरु से, किसी से भी किसी तरह की हेल्प ले सकते हो आप, जो आपके लिए अच्छा भी रहेगा। जहाँ पर भी आपको हेल्प चाहिए हुई तो आप रुकोगे नहीं, आप हेल्प ले लोगे। जो शायद पास्ट में आप थोड़ा सा प्रोकेस्टिनेट करते थे।
आप बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो रहे हो या कोई और बहुत एक्सप्रेसिव हो रहा है या हो रही है यहाँ पर? आप किसी को एक्सप्रेस कर रहे हो, अपनी फीलिंग्स को बता रहे हो, कुछ ऐसा मैसेज है यहाँ पर? ये कोई पास्ट का भी पर्सन हो सकता है जिसको आप एक्सप्रेस कर रहे हो, डिस्कस कर रहे हो, क्योंकि एस ऑफ सोर्ड से क्लियर कम्युनिकेशन का भी कार्ड निकला था। बहुत सारे लोग यहाँ पर आपसे मिलना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, अप्रिशिएट करना चाहते हैं। ये चाहे फैमिली मेम्बर्स ही क्यों ना हो, चाहे ये कज़न्स, ये रिलेटिव्स ही क्यों ना हो, फ्रेंड्स हों, ठीक है, कोई भी हो सकता है। आप बहुत अच्छे से साइलेंस में रहना सीख गए हो, ठीक है। किसी भी तरह की सिचुएशन में आप बड़ी साइलेंट रह कर इग्नोर कर देते हो, तो नो रिएक्शन। कई बार तो आप रिस्पॉन्ड भी नहीं करते हो, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो ये आप और not notice करोगे इस हफ्ते में कि आप शांत रह के कितनी चीज़ों को आप इग्नोर कर रहे हो, इग्नोर कर पा रहे हो, लोगों को, सिचुएशन को, ऐसी एनर्जीज़ को, तो जो आपको और ज़्यादा स्ट्रांग बना रही है और ज़्यादा आपको इनर स्ट्रेंथ की आपको पता लगेगा अपने बारे में। सेंसिटिविटी आपकी बढ़ रही है बहुत सारे लोगों की। अगर आप अब एक बार एक पर्सन के बारे में सोचते हो, फिर नेक्स्ट टाइम दो घंटे बाद दूसरे पर्सन के बारे में सोच रहे हो, तो ध्यान से, ठीक है, क्योंकि आप कनेक्ट कर पा रहे हो एनर्जी को और उनकी एनर्जी को पिक कर पा रहे हो और उस वजह से आप हैवी फील कर रहे हो। सो डोंट, किसी के बारे में सोचिए मत, कनेक्ट मत कीजिए, ठीक है, अपने कामों पर फोकस रखिए या ईश्वर के साथ कनेक्ट होते हुए काम कीजिए, यानी कि मंत्रा बोलते बोलते काम कीजिए या मंत्रा को लगा लीजिए अपने आसपास, तब काम कीजिए। आप देखोगे कि कितना लाइट फील करोगे और आप तेज़ी से अपने कामों को कर पाओगे, ठीक है। लाइट एनर्जी के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए सारा टाइम। यहाँ पे कुछ राज की बातें आपको पता लग सकती हैं, कुछ सीक्रेट, कुछ रहस्य हैं यहाँ पर जो आपको पता लग सकते हैं।
और आप बहुत मेच्योरली भी टैकल करने वाले हो इन सबको। तो जो भी है ये रहस्य की बातें, सीक्रेट्स हो सकते हैं, राज हो सकते हैं, इसको बहुत मेच्योरली आप हैंडल करोगे, जो भी है ये, जिस जिस बारे में भी है, ठीक है? सिचुएशन के बारे में, पास्ट के बारे में, लोगों के बारे में, पर्सन के बारे में, don't know, काम के बारे में। <laughs> सॉरी। और आप जुड़े भी रहोगे, आप कनेक्शन भी फील करोगे गॉड एंड गॉडेसेस की एनर्जी के साथ, आप बहुत अच्छा कनेक्शन फील करने वाले हो। अगेन बहुत सारी चीज़ें रिवील होंगी आपको। ये आ, मैंने बिगनिंग में भी बोला था किसी तरह की आप स्पिरिचुअल वीडियोस को वॉच कर रहे हो, ये हो सकता है कि वहाँ से कुछ चीज़ें आपको क्लियर हों, इन्फॉर्मेशन मिले आपको, रिवील हों कुछ चीज़ें जो आपको थोड़ी सी सरप्राइज़ भी कर दें। कोई ऐसी विजडम, कोई ऐसी नॉलेज, कोई बुक रीड कर रहे हो तब आपको हैरानी हो जाए। यहाँ पर कुछ ऐसा कि आप कुछ करने वाले हो या लोग रोक रहे हैं, अपनी ओपिनियन से आपको अफेक्ट करना चाहते हैं, पर आप वो करके ही रहोगे जो आप करना चाहते हो। तो यहाँ पर वही डिसीज़न वाला मुझे लग रहा है जो मैंने आपको बोला था, सोलर प्लेक्सस चक्रा की एनर्जी, स्ट्रेंथ की एनर्जी, जो आपको सही लगे वो कीजिए, ठीक है। लोगों के अनुसार मत चलिए, अपने आप की, अपनी इंट्यूशन के हिसाब से चलिए, ठीक है। जो Divine Guidance आपको मिल रही है उसके हिसाब से चलना है आपको। गाइडेंस देख लेते हैं अब राइट now. Guidance इस हफ्ते के लिए गाइडेंस क्या है आपके लिए। चुप रहना आपकी बहुत सारी मुश्किलों को आसान करने वाला है, वही जो मैंने पहले भी बोला था, ठीक है। इससे पहले कि लोग जो है नेक्स्ट लेवल पर गुस्सा आ जाए, उनको कंट्रोल करने लग जाएं या कुछ और ही बात बढ़ जाए, तो वहाँ पे अगर आप चुप रहते हो तो आप, आपके हाथ में कंट्रोल रहता है, अपनी, अपना भी और सिचुएशन का भी यहाँ पर। तो कुछ ऐसा हो सकता है। अगेन जनरल कलेक्टिव रीडिंग है ये, हो सकता है कुछ ही लोग ऐसी कोई सिचुएशन को फेस कर पाएँ जहाँ पर उनको चुप रहना ज़रूरी है, सबके लिए शायद ना होगा, नहीं होगा ये मैसेज, ठीक है। सेकंड गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर।
प्लानिंग कीजिए, जो भी आप करना चाह रहे हो ना, उसको प्लान कीजिए पहले और हेल्प ले लीजिए। अगेन वो मैसेज है थ्री ऑफ पेंटिकल्स वाला, प्रोफेशनल की हेल्प ले लीजिए, प्लान कीजिए क्या करना चाहते हो, चाहे वो करियर के लिए है, किसी भी चीज़ के लिए है। यहाँ पर किसी प्रोफेशनल की हेल्प ले लीजिए, प्लान कर लीजिए पहले, कुछ भी डिसीज़न लेने से पहले, या फिर आगे कुछ भी आ, कोई इन्वेस्ट करना है आपको, या फिर आपको कोई बड़ा कदम उठाना है, कुछ भी ऐसा करने जा रहे हो आप, कुछ न्यू बिगिनिंग करनी है, कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, वहाँ पर प्लानिंग कर लीजिए पहले। फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर आप लोगों के लिए। कुछ चीज़ें जो हैं, कुछ चेंजेस, शायद मैंने चेंजेस पहले बताया था आपको, बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आ रही हैं, तो संभलना होगा आपको, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहना होगा, ठीक है, थोड़ा स्लो डाउन होना होगा आपको, ताकि आप संभाल सकें जो भी ये चेंजेस आ रही हैं आपकी तरफ। तो फ्लेक्सिबल रहिए, ये नहीं कहना कि अरे ये कैसे हो गया, ये तो मैंने सोचा नहीं था, अभी मैंने नहीं सोचा था। <laughs> तो गेट रेडी, जिस भी तरह की चेंजेस हैं, ये फास्ट चेंजेस चाहे आपकी ट्रांसफॉर्मेशन को लेके आ रही हैं, सेल्फ ग्रोथ को लेके आ रही हैं, आपके रिलेशनशिप्स को लेके आ रही हैं, करियर चेंजेस आ रही हैं, जो भी है यहाँ पर फास्ट पेस में हो रहा है, जो भी हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग कुछ मैसेजेस निकालेंगे, चैनल मैसेजेस, तो देख लेते हैं यहाँ पर इस डेक से कुछ ब्लेसिंग्स और मैसेजेस यूनिवर्स की तरफ से। और मोस्टली ये मैसेजेस हैं जो कंफर्मेशन ही होती है, जो हमारे पहले निकलते हैं मैसेजेस, ठीक है। सो लेट्स सी क्या मैसेजेस हैं इस वीक के लिए, वो देख लेते हैं यहाँ पर। वाह, तो अपने आप देखो कैसे गिर गए हैं उसी पाइल में, ये देखो। <laughs> जिसको, जिस कार्ड को आना है ना, वो किसी न किसी तरीके से बाहर निकल ही आएगा। आप किसी को कोई किस्से कहानियाँ सुना रहे हो, कुछ आप बता रहे हो किसी को, मैंने सेल्फ एक्सप्रेशन वाला भी दिया है आपको। किसी के साथ आप रूड हो रहे हो, रूड बोल रहे हो, ध्यान से, ठीक है ना, बड़े प्यार से हम्बल वे में इंटरेक्ट कीजिए।
ये भी हो सकता है कि आप हो रहे हो या कोई और इस तरह से बात कर रहा है जो बिल्कुल भी सही डिसरिस्पेक्टफुल में बात करना, ठीक है ना? रूड यानी कि डिसरिस्पेक्टफुल में बात बात करना तो ये आप कर रहे हो या दूसरा कर रहा है? अगर दूसरा कोई कर रहा है तो उसको रोकिए, उसको बोलिए प्यार से, ध्यान से, आराम से, ठीक है? बताइए उसको रिस्पेक्ट के साथ। एक आधा कार्ड और ले लेंगे यहाँ पर। पीस में रहना इस हफ़्ते में आपको बहुत सारे मैसेजेस दे जाएगा और हम लोगों ने वैसे ही पढ़ा गाइडेंस भी निकाली है, ठीक है? तो दैट्स इट सबसे पहला मैसेज था ये beautiful loving moments are coming ठीक है ना? ये बच्चे फैमिली के साथ आप मोमेंट्स निकाल रहे हो, शायद मैंने बोला है सन की एनर्जी है अब येलो साइन से, और यहाँ पर फोर ऑफ़ वॉन्ड्स की भी एनर्जी ठीक है? तो फोर ऑफ़ वॉन्ड्स से कनेक्ट होना, लोगों के साथ बड़ा अच्छा समय बिताना, हँसी, खेलना ब्यूटीफुल मोमेंट्स हैं यहाँ पर, ठीक है? चेंजेस are वाह <laughs> तो changes are coming super fast today या फिर इस वीक में। तो मैंने ये दो बार मैसेज आया है ये, तीन बार आया शायद। विश्वास रखो, अगर आप थोड़े से इम्पेशंस हो रहे हैं, विश्वास रखो कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। क्लैरिटी इन्फॉर्मेशन आपकी तरफ़ आ रही है, नॉलेज बुक्स। मैंने अभी आपको बोला भी कि डिवाइन काफ़ी तरह की गाइडेंस मैसेज आप तक पहुंचा देंगे। दूसरे रीडर से मिल रहे हैं, बुक्स से मिल रहे हैं, वीडियोस वॉच कर रहे हो, डेफिनेटली बहुत सारी information, clarity, ace of swords की एनर्जी आ रही है आपकी तरफ। Dream, believe and achieve, go take action. तो एक्शन किसी भी तरह की न्यू बिगिनिंग का हो सकता है, आइडियाज़ का हो सकता है, कोई डिसीजन हो सकता है, तो एक्शन लेने को बोला जा रहा है। वापस से आपके connect to the heart, heart energy, ठीक है, बैलेंस वापस आ रहा है। तो इम्बैलेंस अगर आप हो तो जैसे मैंने बोला भी है कि अगर लास्ट हफ्ते तक एनर्जेटिकली आप स्ट्रगल कर रहे थे तो इस हफ्ते में वो आप ज़्यादा फोकस कर पाओगे, अच्छे से कामों को कर पाओगे। Face the reality, you are brave. कोई रियलिटी रियलिटी चेक है यहाँ पर, आप कर सकते हो डेफिनेटली। फियर को पीछे छोड़िए, डिसीजन लीजिए और अपनी इंट्यूशन और Divine Guidance के अनुसार एक्शन लीजिए, ना कि लोगों के अनुसार, ठीक है। Spend time, play and interact with your kids. तो ये समय आपको ये नेक्स्ट ये जो सेवेंटी टू आवर्स वाली उसमें भी था, बहुत अच्छा समय इंटरेक्ट कर रहे हो आप, ब्यूटीफुल मोमेंट्स और something is leaving your life. First card he angel का था, रिलीज uh, वाला, लेट इट गो, हाँ let it go, blue colour का जो कार्ड था, तो something is leaving definitely, release, release का कार्ड है यहाँ पे, रिलीज हो रहा है। Slow down and listen to your intuition.
थोड़ा सा आराम से ब्रेक ले लीजिए, ठीक है ना? अपनी इंट्यूशन को सुनिए, अगर थका हारा वो महसूस कर रहे हो तो ब्रेक ले लीजिए। सेंड ब्लेसिंग्स, दूसरों को ब्लेसिंग्स भेजिए जो दर्द में हैं, पेन में हैं, उनको, उनकी ओपिनियंस को, उनको जज मत कीजिए और साथ में पर्सनल मत लीजिए जो भी कुछ कह रहे हैं। उनकी, उनको समझने की कोशिश कीजिए कि वो हर्ट हुए हुए हैं, उन्होंने हीलिंग नहीं की है, उन्होंने इनर वर्क नहीं किया है। आपके उनको जज करने से उनका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ना आपका खुद का होगा। सिर्फ उनको ब्लेसिंग्स भेज दीजिए बस, ठीक है। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like, share and subscribe जरूर कीजिए मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और साथ में अगर आप personal sand reading session book करवाना चाहते हैं मेरे साथ तो मेरी टीम को आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.